जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। आज हम 13 December के जो न्यूज़पेपर के आर्टिकल्स हैं उनको 10 मिनट में कवर करेंगे। चलिए यहाँ पर न्यूज़ प्लेसेस इन न्यूज़ में यहाँ पर अर्जेंटीना जो है ये न्यूज़ में है इलेक्शंस की वजह से। तो यहाँ पर आपको इसकी बॉर्डरिंग कंट्रीज़ जो है वो पता रहनी चाहिए, चिली, बोल, बोलीविया, प्राग एंड यहाँ पर ब्राज़ील है, यहाँ पर उरुग्वे है। तो ये आपको पता रहना चाहिए। यहाँ पर अटलांटिक ओशन है, यहाँ पर पैसिफिक ओशन है, ठीक है। तो ये चीज़ें काफ़ी इंपॉर्टेंट है अर्जेंटीना के बारे में। तो MM Academy App अगर आपने डाउनलोड नहीं किया है तो ज़रूर कीजिए। यहाँ पर आपको G S one two three four सभी कोर्सेज देखने को मिलते हैं, हाईएस्ट क्वालिटी कंटेंट है और आपको मज़ा आ जाएगा। सभी कोर्सेज ज़बरदस्त तरीके से बनाए गए हैं, प्रीलिम्स और मेंस दोनों ओरिएंटेड। तो डाउनलोड कीजिए MM Academy App और वीडियोस को एंजॉय कीजिए। चलिए आइए यहाँ पर हम पहले इस पर आते हैं। ये इंडियन एक्सप्रेस का आर्टिकल है। इंडियन एक्सप्रेस में बात की गई है जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के मेंबर्स हैं उनका सेम स्टेटस रहेगा सुप्रीम कोर्ट जजेस। पहले इसमें चेंजेस लाए गए थे, जो स्टेटस है ये कैबिनेट सेक्रेटरी का लाया गया था, लेकिन अब इसको चेंजेस किए गए हैं और सुप्रीम कोर्ट जजेस जो है फिर से वही स्टेटस रिटर्न करने की बात की जा रही है। तो यहाँ पर बिल प्रपोज किया गया है। करंटली बिल जो है वो राज्यसभा के पास है, उसने प्रपोज किए हैं कुछ changes election commission of India जो है उनके मेंबर्स के बारे में। इसमें जो अपॉइंटमेंट है उसके बारे में बात की गई है। देखिए क्या हुआ था ना कि अब तक तो ऐसा था, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में ऐसी कोई बात नहीं की गई कैसे अपॉइंटमेंट होगी, सिर्फ इतना बोला गया कि राष्ट्रपति जो है, प्रेसिडेंट जो है उनके द्वारा अपॉइंटमेंट की जाएगी। अब प्रेसिडेंट की अपॉइंटमेंट मतलब प्रेसिडेंट अपॉइंट करेंगे मतलब क्या है, प्रेसिडेंट तो एड एंड एडवाइस पर काम करते हैं किसके, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर मतलब हमारे प्रधानमंत्री। तो प्रधानमंत्री जो बोलेंगे उन्हीं की अपॉइंटमेंट होगी एज ए इलेक्शन कमिश्नर, है ना। तो इसमें क्या हो रहा था, इसमें बायसनेस ना हो जाए इस वजह से यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने अभी हाल ही में मार्च में एक रूलिंग दी थी जिसमें उन्होंने कहा था कि एक कमेटी के द्वारा उनका अपॉइंटमेंट जो है वो किया जाना चाहिए। कमेटी में प्राइम मिनिस्टर रहेंगे, लीडर ऑफ अपोजिशन रहेंगे, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया रहेंगे, जिससे क्या होगा कि एक इम्पार्शियलिटी मेंटेन रहेगी कि हाँ भाई प्रधानमंत्री मतलब जो रूलिंग पार्टी है वो भी है, अपोजिशन वाले भी है, कि ऐसा नहीं है कि रूलिंग पार्टी के ही मेंबर जो है वो इलेक्शन कमिश्नर बनेंगे, and then chief justice of India भी रहेंगे, मतलब एक अश्योरिटी रहेगी। तो ये चीज़ें यहाँ पर लाने की बात की गई थी। लेकिन अब यहाँ पर एक बिल लाया गया है गवर्नमेंट के द्वारा जिसमें जो कमेटी है उसमें चेंजेस किए गए हैं। जो कमेटी है उसमें बोला गया कि प्राइम मिनिस्टर रहेंगे, लीडर ऑफ अपोजिशन रहेंगे, एंड जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की बात की गई थी वो हटाकर चीफ जो कैबिनेट मिनिस्टर है जो नॉमिनेट किए जाएंगे प्रधानमंत्री के द्वारा, तो ये यहाँ पर लाने की बात की जा रही है। तो इसमें फिर से कंट्रोवर्सी हो रही है कि अगेन यहाँ पर गवर्नमेंट के हाथ में आ गया, क्योंकि देखिए अगर यहाँ पर तीन लोग हैं, तीन में से यहाँ पर क्या करेंगे, वोटिंग करेंगे। वोटिंग में समझ लीजिए प्रधानमंत्री जो है उन्होंने कोई चीज़ बोली कि भाई ये हमें चाहिए, एंड then उसके लीडर ऑफ अपोजिशन ने बोला कि नहीं हमको ये नहीं चाहिए, एंड then यहाँ पर जो तीसरे रहेंगे वो भी प्रधानमंत्री के नॉमिनेटेड रहेंगे, तो वो तो हाँ ही बोलेंगे, तो दोनों की यहाँ पर मिली भगत से वही इंसान आ गया जो प्रधानमंत्री चाह रहे हैं, है ना, वही एक्चुअल में हो गया। अगर यहाँ पर क्या चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होते तो यहाँ पर अलग चीज़ हो सकती थी। तो ये चीज़ यहाँ पर क्रिटिसाइज जो है वो किया जा रहा है। तो क्रिटिसिज्म वही है कि भाई यहाँ पर एक तो ये हो गया, दूसरा क्या है कि बिल में ये भी बोला गया है कि इनको सेम सैलरी एंड पर्क्स रहेंगे जो कि कैबिनेट सेक्रेटरी को है।
जो कि पहले इलेक्शन कमिश्नर जो होते थे चीफ इलेक्शन कमिश्नर, उनका सेम स्टेटस रहता था as that of supreme court जज, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट जज जिन उतना ही स्टेटस इनका रहता था, लेकिन अब यहाँ पर डाउनग्रेड किया गया ऐसा बोला गया। डाउनग्रेड क्यों? क्योंकि जो सुप्रीम कोर्ट जजेस है वो बेसिकली क्या है कि एक जो कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट हमें देखने को मिलती है, लेकिन यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया जो है उनका जो स्टेटस है अब उनको कम करके यहाँ पर कैबिनेट सेक्रेटरी का कर दिया गया। तो ये यहाँ पर बेसिकली हो रहा था। तो देखिए सैलरी तो दोनों को ऑलमोस्ट सेम ही है, कैबिनेट सेक्रेटरी और सुप्रीम कोर्ट जजेस को सैलरी सेम है। तो यहाँ पर जो former election chief election commissioner थे उनका ये बोलना है कि हम सैलरी की वजह से नहीं बोल रहे हैं, हम स्टेटस की वजह से बोल रहे हैं। तो ये यहाँ पर तो फिर से यहाँ पर लाने की बात की जा रही है गवर्नमेंट के द्वारा, ठीक है। तो यहाँ पर इक्विवेलेंट जो है वो फिर से करने की बात की जा रही है। तो ये बिल जो है अभी आगे पास होगा तब जाके फाइनल इस पे चीज़ें जो है वो हमें देखने को मिलेगी। तो अमेंडमेंट इसमें और हो सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर है anti terror law and its inter with liberty interference जो हो रहा है यहाँ पर। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, जर्नलिस्ट जो है यहाँ पर फहद शाह, तो उसका लीगल बैटल चल रहा है। एक जर्नलिस्ट है जो यूएपीए के तहत चार्जेस फेस कर रहे थे, ठीक है। यूएपीए ये आपको पता रहना चाहिए, unlawful activities and prevention act, ये यहाँ पर डिस्पाइट उनको बेल दी गई तीन केसेस में, लेकिन फिर भी यहाँ पर प्रिवेंटिव डिटेंशन जो है उसके तहत उनको फिर से यहाँ पर स्पेसिफाइड केस में अंदर रखा जा रहा है। तो प्रिवेंटिव डिटेंशन क्या होता है कि भाई अगर कोई क्राइम जो है होने से पहले ही अगर उसको डिटेन किया जाए उसको प्रिवेंटिव डिटेंशन बोला जाता है। हाई कोर्ट का जजमेंट जो है वो देखने को मिला, division bench Jammu and Kashmir high court November 17 judgement जो है उसमें बेल भी दी गई, उसी के साथ यहाँ पर जो ऑर्डर जो चार्जेस फ्रेम कर रहे थे उनको भी साइड में रखा गया, तो उसके बाद भी यहाँ पर किया जा रहा है। तो बेसिकली क्या है, यूएपीए जो उसको ड्रैकोनियन एक्ट भी बोला जाता है कि भाई किसी को भी आप फंसा सकते हो, जिसको फंसाना है उसको फंसा सकते हो, ठीक है, क्योंकि इसमें टेरर इंक्लूड हो जाता है। तो टेरर इंक्लूड हो गया, किसी को भी आप प्रिवेंट डिटेंशन में अंदर डाल दोगे, कोर्ट ने कुछ भी बोला फिर भी आप उसको हिरासत में रख सकते हो, है ना। तो ये चीज़ यहाँ पर बेसिकली पूरे आर्टिकल के थ्रू बात की जा रही है। इंपॉर्टेंट हमारे लिए क्या है, इंपॉर्टेंट है हमारे लिए यूएपीए एक्ट। तो यहाँ पर पर्पस क्या है, पर्पस है कि यहाँ पर अनलॉफुल एक्टिविटीज़ जो भी करते हैं, टेररिज्म हो गया, जो भी डिसरप्टिव एक्ट करते हैं, उनको पनिश करना। की प्रोविजन है कि भाई यहाँ पर की एसोसिएशन जो होते हैं उनको यहाँ पर अनलॉफुल डिक्लेयर किया जाता है। जो वेरियस ऑफेंस है टेररिज्म से रिलेटेड, टेररिस्ट एक्ट से रिलेटेड, टेररिज्म के लिए अगर कोई फंड रेस कर रहा है उसके लिए, टेररिस्ट को अगर कोई पनाह दे रहा है उसके लिए यहाँ पर अलग-अलग ऑफेंसेस जो है वो दर्शाए गए हैं। अथॉरिटीज़ को यहाँ पर जो टेररिज्म से रिलेटेड जो भी चीज़ें है उसको पकड़ने के लिए यहाँ पर एम्पावर किया गया है। काफ़ी लोग आर्ग्यू करते हैं कि इसमें यूएपीए में काफ़ी ब्रॉड और वेग है, इसमें काफ़ी मिसयूज़ किया जा सकता है, टेररिज्म क्या है ये डिफाइन नहीं किया गया सही तरीके से। तो यहाँ पर क्या होता है, किसी ने भी कुछ अगर समझ लो मारने की भी धमकी दी, चाटा मारने की भी धमकी दी, वो भी टेररिज्म के अंडर में आ जाएगा। मतलब एक वेग डेफिनेशन यहाँ पर देखने को मिल रही है। एक्सटेंसिव पावर जो है अरेस्ट की, डिटेंशन की दी गई, किसी को भी बिना अरेस्ट, बिना कोई किसी वारंट के अरेस्ट किया जा सकता है, प्रिवेंटिव डिटेंशन में डाला जाता है, है ना। डिफिकल्टी है बेल लेने में, तो ये भी हमें देखने को मिला है। करंट स्टेटस अगर आप देखोगे तो काफ़ी कॉन्ट्रोवर्शियल लॉ है, तो ये चीज़ यहाँ पर देखने को मिलती है।
नेक्स्ट गेम चेंजर यहाँ पर basically food and drugs sickle cell anaemia के बारे में बात की जा रही है। तो क्या हुआ है, US food and drug administration जो है उसने रिसेंटली दो जीन थेरेपीज को अप्रूव किया है treatment of sickle cell anaemia के लिए। अब सिकल सेल एनीमिया क्या है, तो जेनेटिक डिसऑर्डर होता है। देखिए क्या है ना कि नॉर्मली हमारा ब्लड जो है वो कुछ इस तरीके का होता है, है ना, बड़ा बड़ा अच्छे तरीके से देखने को मिलता है। लेकिन सिकल सेल में क्या होता है, ये पूरा सिकुड़ जाता है, इस तरीके का ब्लड हो जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ हमें देखने को मिलती है सिकल सेल एनीमिया। तो इसका जो ट्रीटमेंट है उसकी यहाँ पर बेसिकली बात की जा रही है। तो यहाँ पर अप्रूवल किया गया है जीन थेरापी के लिए, ठीक है। तो इसमें क्रिस्पर कैस नाइन टूल जो है वो भी यूज़ किया जाएगा। तो अगेन ये साइंस एंड टेक पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो मैकेनिज्म क्या है, इसमें दो यहाँ पर हमें देखने को मिल रहे हैं, एक है लेवजेनिया एंड दूसरा है कैसगेवी। यहाँ पर लेवजेनिया जो है ये यहाँ पर डिसेबल्ड जो एंटीवायरस है एज अ वेक्टर यूज़ करेगा और न्यू जीन इंट्रोड्यूस करेगा हीमोग्लोबिन में, ब्लड स्ट्रीम में, ठीक है। उसकी वजह से क्या होगा, ये हेल्दी वर्जन हमें देखने को मिलेगा जो हेल्दी वर्जन होता है। एंड काजी में ये जो है CRISPR nine Cas gene editing tool यहाँ पर यूज़ करेगा, जिससे कि जो B C L eleven A cell है उसको डिसेबल कर देगा, जो बेसिकली हार्मफुल होता है, फेटल हीमोग्लोबिन प्रोडक्शन क्रिएट करता है, ठीक है। मतलब समझ लीजिए जो ये इस तरीके का बना रहा है, ठीक है, जो बना रहा है, जो क्रिएट कर रहा है हमारे ब्लड को, मतलब एकदम आसान शब्दों में नॉन टेक्निकली इससे बताऊँ, सिर्फ समझने के लिए समझिए इसको, ठीक है। अब देखिए हमारा जो ब्लड है ऐसा ब्लड बनाता है, है ना, लेकिन सिकल सेल एनीमिया में क्या हो रहा है, ऐसा ब्लड जो है वो बनाया जा रहा है। तो जो ऐसा ब्लड बनाता है, ठीक है, जो पदार्थ ऐसा ब्लड बना रहा है उसी को खत्म कर दिया जाता है, और जो नॉर्मली ऐसे ब्लड बने हुए हैं उसको ये जो है ये फिर से उसको सही तरीके से क्रिएट करता है कि भाई पूरा यहाँ पर गोल हो जा। एंड यहाँ पर जो ऐसा सेल बना रहा है उसको खत्म करके यहाँ पर नया इंट्रोड्यूस किया जाता है, जिससे कि पूरा सेल जो है वो क्रिएट हमारा बन जाए, मतलब पूरा ब्लड जो है वो हमारा यहाँ पर बन जाए। एकदम आसान शब्दों में बताया यहाँ पर, ठीक है। क्लिनिकल ट्रायल रिजल्ट जो है वो भी यहाँ पर देखने को मिले हैं। एंड पोटेंशियल इंपैक्ट यहाँ पर जीन थेरेपीज जो है पेशेंट का खुद का ब्लड सेल यहाँ पर लेता है जीन एडिटिंग के लिए, जिससे कि यहाँ पर जो बोन मैरो डोनर है, किसी का डोनर हम लेंगे वो यहाँ पर ख़त्म हो जाता है। एंड इससे बेनिफिट काफ़ी अच्छा हो सकता है। लेकिन यहाँ पर क्या है, जब हम ऐसे करते हैं तो इसके कुछ हार्मफुल इफेक्ट भी हो सकते हैं, जैसे एडिटिंग यहाँ पर हो रही है, जेनेटिक एडिटिंग हो रही है, है ना। And continuous monitoring and safety concern यहाँ पर रहते हैं, तो वो भी चीज़ यहाँ पर देखी जा सकती है। तो ये चीज़ हमें सिकल सेल एनीमिया के बारे में देखने को मिल रही है, जो इंपॉर्टेंट हमारे लिए ये है एग्जाम के लिए कि भाई कॉन्सिक्वेंसेस क्या होता है एबनॉर्मल रेड सेल जो ये इस तरीके का बन रहा है उससे क्या होता है, जो ऑक्सीजन डिलीवरी वो रिड्यूस हो जाती है। समझ लो ना यार कि एक पूरा जो, अ, पूरा एक ब्लड जो बना कर रहा था अब आधा ही कर पा रहा है, तो ब्लड का काम जो जो है वो सब आधा आधा हो रहा है, है ना। तो सिकल शेप की वजह से क्या होता है कि यहाँ पर स्टिफ होता है, इनफ्लेक्सिबल होता है, जिससे स्मूथली यहाँ पर ऑक्सीजन जो है वो हमारे टिश्यूज़ में सब जगह नहीं जा पाता है। सिकल सेल प्रीमेच्योरली मरते भी है, है ना। साइन क्या है, पेनफुल एपिसोड्स होते हैं यहाँ पर, सडन सीवियर पेन होता है various part due to blockade of blood vessel. Anaemia यहाँ पर देखने को मिलता है, वीकनेस, ये सब कुछ। जॉन्डिस, जो ग्रोथ है वो डिले होती है। ट्रीटमेंट में ये सारी चीज़ें जीन थेरेपी जो अभी हमें देखने को मिल रही है, चैलेंजेस भी काफ़ी सारे हैं, है ना। कुछ एडिशनल पॉइंट भी यहाँ पर UPSC एस्पिरेंट के लिए दिए हुए हैं कि ट्राइबल पॉपुलेशन में ज़्यादा है। National programme for prevention and control sickle cell disease, ये यहाँ पर क्या करता है, diagnose, treatment and counselling sickle cell के लिए। तो पीडीएफ काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पीडीएफ से आप रिवाइज कर सकते हो, आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, आपको Mayur Mogre सर्च करना है टेलीग्राम चैनल पे। नेक्स्ट यहाँ पर, अ, अगर हम देखें तो चेन्नई का फ्लड प्रॉब्लम, अगेन चेन्नई के बारे में हमने ऑलरेडी देखा हुआ है, चेन्नई में जो फ्लड आया हुआ है उसके बारे में हमने देखा हुआ है, चेन्नई में किस तरीके से फ्लड आया वो हमने देखा हुआ है, क्या उसका साइक्लोन का नाम था वो हमने देखा हुआ है। बेसिकली यहाँ पर वही बात की जा रही है कि फ्लड प्रॉब्लम को सॉल्व करना है तो वही है मैनेजमेंट, ये भी हमने ऑलरेडी देखा हुआ है, बस यहाँ पर शॉर्ट में मैंने आपको दे दिया है ताकि आप खुद से एक बार नज़र डाल पाओ। तो सोल्यूशन जो है उसकी बात की जा रही है कि भाई यहाँ पर सही तरीके से क्या है कि डंपिंग जो ग्राउंड्स होते हैं, जो सही तरीके से, मतलब जो मैंने आपको बताया था कि भाई अभी जो घर है वो इस तरीके से बनने चाहिए, घर कैसे भी आड़े टेढ़े बन रहे हैं, तो प्रॉपर अर्बन प्लानिंग जो है वो यहाँ पर रहनी चाहिए, है ना। वो यहाँ पर स-, बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही है सीवियर फ्लडिंग के पीछे। तो ये चीज़ है, ठीक है। तो क्रिटिसिज्म भी हो रहा है, पब्लिक डिमांड भी है यहाँ पर कि भाई सोल्यूशन हमको प्रॉपर तरीके का यहाँ पर मिले, ये चीज़ देखने को मिल रही है। देन यहाँ पर एक्सट्रीम रेनफॉल कॉरिडोर, ये भी कुछ खास नहीं है, बस मैंने इंक्लूड कर दिया है इसको ताकि आप, अ, जो पीडीएफ है वो खुद से एक बार पढ़ सको। यहाँ पर देखने को मिल रहा है कि जो, अ, बेसिकली कॉरिडोर है stretching from West Bengal Odisha to Gujarat Rajasthan, ये कॉरिडोर काफ़ी अनचेंज रहा है अगर हम रेनफॉल के बारे में देखें तो, और इसीलिए क्या है कि इसको काफ़ी अच्छे तरीके से हम आगे स्टेबलाइज्ड रूप में जो, अ, डेवलपमेंट है वो यहाँ पर कर सकते हैं। तो यही चीज़ की यहाँ पर बात की जा रही है, बाकी कुछ खास इसमें देखने को नहीं मिलता है। बाकी आप यहाँ से हिंदी वर्जन भी पढ़ सकते हैं। तो ये पूरा आज का हमारा न्यूज़पेपर था, तो वीडियो शेयर ज़रूर कीजिए। मिलते हैं हम अगले वीडियो में। जय हिंद।